delhi के ओखला में शिवपाल यादव ने उत्तर प्रदेश सिंचाई विभाग के नए ऑडिटोरियम का उद्घाटन किया। इस दौरान पार्टी के तमाम विधायक और विभाग के अधिकारी वहां मौजूद रहे। यहां उन्होंने मौजूद लोगों को संबोधित भी किया। इस दौरान हमारे संवाददाता avinash सिंह ने उनसे बात की।
यूपी के कैबिनेट मंत्री शिवपाल सिंह यादव ने delhi के ओखला में सिंचाई विभाग के नए ऑडिटोरियम का उद्घाटन किया है। ज्यादा बातचीत के लिए मेरे साथ शिवपाल सिंह यादव हैं। सर, एक अदद ज़रूरत बताई जा रही थी, कितना ज़रूरी मान रहे थे और इस ऑडिटोरियम को जो आज बना है यहाँ पे?
देखिए, ये सिंचाई विभाग का बहुत ही ऐतिहासिक जगह है। यहाँ बैराज है, यहाँ ऐतिहासिक गेस्ट हाउस हैं और यहाँ जो पूरा पश्चिमी उत्तर प्रदेश सिंचाई विभाग का यहाँ से कंट्रोल किया जा सकता है। तो यहाँ जब भी कभी delhi में बैठने के लिए या मीटिंग करने के लिए कहीं पर भी है स्थान नहीं था जहाँ पर मीटिंग बुलाई जा सके। और बाहर के कभी-कभी बाहर के लोग भी बातचीत करने आते थे, तो कोई अच्छी जगह बैठने के लिए नहीं थी। अब ये जो प्रेक्षागृह बना है तो इसमें हम बैठ कर के बातचीत कर सकते हैं।
सर, आपने अभी कहा था कि तालाबों को दुरुस्त करने के लिए सिंचाई विभाग ने बहुत ज़्यादा काम किया और खासकर बुंदेलखंड इलाके के लिए, लेकिन जो आपके विपक्षी हैं वो ये आरोप लगा रहे हैं, खासकर bjp, कि अगर हम ganga की बात करें तो ganga को साफ करने में राज्य सरकार हमारी मदद नहीं कर रही है।
हमने जब भी मीटिंग हुई है, केंद्रीय जल संसाधन मंत्री जी के हमारी मीटिंग हुई है, कई मीटिंग हुई हैं, दर्जनों मीटिंग हुई हैं। मैंने उनसे स्पष्ट कहा कि मुझे सबसे गंदा ganga को करता है कानपुर शहर। तो मैंने कहा कि पाँच हज़ार करोड़ जो उन्होंने बीस हज़ार करोड़ रुपया बजट में रखा था, मैंने कहा पाँच हज़ार करोड़ रुपया मुझे दे दीजिएगा। और मैंने प्रोजेक्ट भी बना लिया है, मेरे पास है, बना हुआ है, मैंने दिखाया भी है, लेकिन कहीं पर भी उन्होंने अभी तक बिना पैसे के तो होगा नहीं कोई काम। तो मैंने कई बार प्रयास किया है लेकिन नहीं मिला, न खुद शुरू किया है।
तो ऐसे तो नहीं हो सकता है, लेकिन जब तक भारत सरकार, ये तो राष्ट्रीय प्रोजेक्ट है ganga का, और वादा भी किया था भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने, प्रधानमंत्री जी ने भी वादे किए हैं ganga का, अब ganga ही को भूल गए हैं।
Thank you sir. तो विपक्ष का ये आरोप है कि सपा की सरकार कोई काम नहीं कर रही है, लेकिन सपा की सरकार ने जो किया है और सपा की सरकार ये दावा भी करती है कि सिंचाई व्यवस्था को दुरुस्त करने के लिए और किसानों की समस्याओं को दूर करने के लिए चार सालों में कई योजनाओं की शुरुआत की गई और जिससे सीधे तौर पर लोगों को फायदा भी मिला। कैमरामैन कुलदीप कुमार के साथ avinash Singh, National Voice, delhi. जय हिंद।